नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Sangram Singh और आज आप मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, यानी जो हमारी कैंपेनिंग चल रही है, HaraoCoronaChampionBanona। तो आज का जो टॉपिक है वो है Attitude. Attitude यानी उसको हम बोलते हैं ज़िंदगी में कि भैया आपका दृष्टिकोण कैसा है, तो उसका मतलब ये है। जो आज का टॉपिक है ये आपको ज़िंदगी में बहुत फ़ायदा देने वाला टॉपिक है और अच्छा टॉपिक है। एक दो एक दो मिनट हम लेट हो गए किसी कारण से। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले भैया नमस्ते सबको, दुआ सलाम, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब, सब कुछ, सब नमस्ते। अब स्टार्ट करें टॉपिक को। तो जो ये कैंपेनिंग स्टार्ट की है कि HaraoCoronaChampionBanona, ये मैंने युवा अनस्टॉपेबल ने हमने स्टार्ट की है फाउंडेशन ने कि भैया आप सबको कैसे मोटिवेट रखे, कैसे आप सबको फिट करें, क्योंकि लॉकडाउन अब बढ़ गया है, अब तीन तारीख तक लॉकडाउन हो गया है <clears throat> तीन मई तक। तो I hope कि ये लॉकडाउन हमारे फ़ायदे के लिए ही है, जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो डिसीज़न लिया है, नॉर्मली है कि ये उस तक ये सब कुछ ठीक हो जाए, ठीक हो जाए और फिर ये सारी चीज़ें हम अपने हिसाब से कर लें। तो <clears throat> मैं आपसे वो कह रहा हूँ कि जैसे मैंने ढेर सारे देखे कि जब हम Attitude का नाम लेते हैं तो हम ये सोचते हैं कि भैया Attitude का मतलब कि ये है कि सामने वाला है ना बहुत घमंडी है, ईगोइस्टिक है। Attitude का मतलब हम मोस्टली ये सोचते हैं। मगर मैं आज आपको बता रहा हूँ कि Attitude का मतलब ये नहीं है कि सामने वाला घमंडी है या उसमें बहुत ये है या ये है। Attitude, Attitude का मतलब होता है आपको ढेर सारे वीडियो मिलेंगे, आपको ढेर सारे यूट्यूब पे इस पे जाओगे वीडियो मिलेंगे, कुछ अच्छे मिलेंगे कुछ ख़राब भी मिलेंगे। Attitude का मतलब है दृष्टिकोण। दृष्टिकोण यानी आप अपने जीवन में कैसे विचार रखते हैं, किस तरीके से आगे बढ़ना चाहते हैं, किस तरीके से कुछ करना चाहते हैं, ये सारा सब कुछ आपका Attitude ये मैटर करता है। तो मैं आज बताऊंगा कि भैया अगर ज़िंदगी में है ना, अगर हमारा Attitude नहीं है ना, तो फिर उसका जीने का फ़ायदा नहीं है। क्योंकि एक पुरानी कहावत है कि जब इंसान का, चाहे वो एक स्पोर्ट्समैन है, एक बिजनेसमैन है, एक कुछ भी है, अगर वो कुछ भी चीज़ करता है, जब तक उसका Attitude सही नहीं होता ना, तो मैं कह रहा हूँ कि वो कुछ भी कर लो, उसका मतलब नज़रिया ये सब करने वाले सामने वाले नोट, नोटिस नहीं करते। और हमारे में से ना बहुत से इंसान पता है काम क्यों करते हैं, बहुत से इंसान हमारे में से काम करते हैं खुशी, खुश रहने के लिए। बल्कि ये Attitude गलत है। अगर हमने इसको चेंज किया ना, अगर हम काम करें खुश रह के काम करें, देखो ये चीज़ बड़ी छोटी है मगर आपको शायद समझ में थोड़ी सी देर से आएगी। हम काम करते हैं खुशी पाने के लिए, खुश रहने के लिए, और हमें काम करना है खुश होके कि हम ऑलरेडी खुश हैं।
तो उसमें क्या है कि बहुत फ़र्क हो जाता है। जैसे मैं बता रहा था ना कि भैया मैं अपना अच्छा करूँ उससे क्या फ़र्क पड़ता है, मैं किसी का अच्छा करूँ तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है। तो हमारे में से 99% क्या काम करते हैं कि वो काम करते हैं कि भैया इसके बाद हम खुश होंगे। और मैं कह रहा हूँ कि खुश होके काम करो, उसके बाद तो आप खुश हो गए ही होगे, उसके बाद भी फिर आपकी ज़िंदगी चेंज हो जाएगी। तो मैं <clears throat> आज मैं आप सबको ना एक सीरियसली चीज़ बता रहा हूँ, उसकी ये, ये आपकी ज़िंदगी में काम बहुत आएगी। इस बात को आप नोट कर लो कि पहले जब मैं सोचता था ना, जब थोड़ा सा बचपना था, अब जो जो मैच्योर हुआ, जो जो उम्र बढ़ रही है मैच्योर हुआ, तो अब मैंने देखा, अब मैंने पाया कि भैया मेरे लिए ना कोई महत्व ही नहीं रहा। वही तो टाइम तीन सौ रुपये घड़ी दिखाएगी, वही तीन लाख की घड़ी टाइम दिखाएगी, वही मैं एक हज़ार रुपया बैग खरीदूँ या एक लाख का बैग खरीदूँ, जो उसके अंदर चीज़ तो रखी हो तो सेम ही है। और वही चाहे हम तीन सौ स्क्वायर फीट के घर में रहें, चाहे हम तीन हज़ार स्क्वायर फीट के बंगले में रहें, बात तो वही है ना। चाहे हम बिजनेस क्लास ट्रेवल करें भैया, इकोनॉमी करें, डेस्टिनेशन तो पहुंचना तो एक जगह ही है, जाएंगे तो एक जगह ही। तो मैं आप सबको यही बात समझा रहा हूँ कि ये सब है ना कुछ माइंड का वो है। अब <clears throat> मैं आप सबको एक बड़ी चीज़ बता रहा हूँ, ये बात आप नोट कर लेना और ये अपनी ज़िंदगी में उतार लेना <clears throat> कि जो बड़ी ब्रांडेड चीज़ें होती हैं ना, वो जो बड़ी ब्रांडेड चीज़ें होती हैं वो मार्केटिंग दुनिया का सबसे बड़ा धोखा है। जो बड़ी ब्रांडिंग ब्रांडेड चीज़ें होती हैं, जैसे जो बड़ी बड़ी ब्रांड हैं, वो मार्केटिंग की दुनिया का सबसे बड़ा धोखा है। उनका मकसद होता है कि भैया अमीर आदमियों से पैसे निकाल लो, मगर है ना एक दूसरी बात है, उससे सबसे ज़्यादा प्रभावित पता कौन होता है? जो ज़रूरतमंद होता है ना, गरीब आदमी होता है, प्रभावित होता है। पता है क्यों? हम वो सारी चीज़ अपनी जमा पूंजी जोड़ के लगा देते हैं कि भैया ये चीज़ खरीदनी, इस चीज़ का तो ये चल रहा है। और ये है ना सब भ्रमजाल है। ये जो बड़ी बड़ी ब्रांडेड जो कंपनियां हैं, ये अमीरों को रिझाने के लिए, बाकी को रिझाने के लिए ढेर सारी मार्केटिंग करती हैं, ये सब कुछ करती है, सब फ्रॉड जाल है। और इससे प्रभावित क्या होता है कि आम आदमी, जो गरीब आदमी है, ज़रूरतमंद आदमी, वो इसे प्रभावित होकर अपनी सारी जमा पूंजी छोड़ के उनके पीछे भागता है। तो मैं अब आपको बता रहा हूँ कि दोस्तों देखो, आपकी लाइफ का Attitude ऐसा बनाओ कि अब मैं चाहे कहीं भी रहूँ या ना रहूँ, भले ही हम एक टाइम चटनी के साथ रोटी खाएं या भैया पंद्रह सब्जियाँ हों, बात तो वही है, खाना तो खाना है। अगर हम खुश हो हैं, उससे पहले खुश हो खाना खा रहे हैं, तो जो चटनी के साथ रोटी खा रहे हैं वो ज़्यादा शरीर में लगेगी एज कंपेयर जो हम थोड़ा सा मुंह बना के पचपन सब्जियों के साथ खाना खा रहे हैं। यानी फिफ्टी सब्जी ले लो, वो कहते हैं ना छप्पन प्रकार के व्यंजन, फिफ्टी सिक्स टाइप के व्यंजन खा रहे हैं, तो उसका फर्द, उसका फ़ायदा कुछ है नहीं। तो मैं आज आप सबको बताऊंगा कि <clears throat> अब हमारे में से अगर मान लो कि मैं बाहर का ही खाना खाता हूँ, ये के एफ सी है, मैकडोनाल्ड है। अब मैं आपको छोटी सी चीज़ बताऊं, एक मैकडोनाल्ड का बर्गर जितनी उसकी प्राइस होती है बड़े बर्गर की, इतने में एक ज़रूरतमंद परिवार पूरे घर का खाना बना लेता है।
हम जैसे के में जाते हैं, ये तो ये तो जहर होता है तो खाना नहीं चाहिए, फिर भी मैं नॉर्मली आप सबको समझा रहा हूँ, बात बता रहा हूँ। जो के में होता है ना, जो के हम खाते हैं, इतने में तो मैं मैं कह रहा हूँ कि जो उसकी कीमत होती है के की नॉर्मली जो हम एक बार खर्च करके आते हैं, उसमें एक ज़रूरतमंद परिवार के अंदर एक सप्ताह का राशन आ जाता है, एक सप्ताह का, जो पहले हम जाते थे। अब तो लॉकडाउन है, नॉर्मली चीज़ें हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर मैं अपने दोस्तों के साथ मैं कोई दिखाने के लिए किसी फाइव स्टार होटल में जाता हूँ, कॉफ़ी पीता हूँ, सारी चीज़ करता हूँ, जो मोस्टली हम दिल्ली, हरियाणा, पंजाब वाले करते ही हैं, बड़ी बड़ी बातें और बड़ा पाव खाते, हमारी जेब में दो रुपये आ जाए, हम दो लाख से कम की बात नहीं करेंगे। ये तो है भैया, हमारा नेचर ही ऐसा है, क्योंकि हम भी वही से हैं। तो क्या है कि मैं फाइव स्टार में जाऊँ, बड़ी बड़ी जगह खाना खाऊँ, बड़े बड़े कॉफ़ी कैफ़े रेस्टोरेंट में बैठूँ, तो इससे क्या मैं अमीरी का शो करूँगा? मैं जस्टिन बीबर को सुन रहा हूँ, मैं रिहाना को सुन रहा हूँ, मैं इसको सुन रहा हूँ, तो क्या उससे मैं कोई बुद्धिजीवी बन जाऊँगा? ये समाज में है ना, जो Attitude बना रखा है ना, वो गलत बना रखा है। सच बता रहा हूँ कि हमने ये बना रखा है कि भैया हम उसको सुनेंगे, हम उसको करेंगे ना, तो हम ज़्यादा हो जाएंगे। अब खुद बताओ कि मैं एक रिबोक, नाइक टी शर्ट इन सब की एक मतलब मैं ये पहनूं तो क्या भैया मैं मैं तभी एक अच्छा स्पोर्ट्समैन बनूंगा या तभी मैं क्लासी बनूंगा? मैं कह रहा हूं कि रिबोक, नाइक, एडिडास की एक टी शर्ट में आपको पता नहीं एक पूरी फैमिली के कपड़े आ जाते हैं, पूरे घर के। जितने को टी शर्ट आती है तो पूरा घर पहन लेता है। अब चाहे मैं तीन सौ रुपये की पहनूँ या पाँच सौ रुपये की पहनूँ, चाहे मैं दो लाख की गाड़ी में बैठूँ या पचास लाख की गाड़ी में बैठूँ, भैया अपनी पर्सनैलिटी को इतना बड़ा बनाओ कि आप कहीं भी जाओ उसका फ़र्क ही ना पड़े। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण जो मेरी नज़र में है वो थे डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम साहब। अखबार बेचने स्टार्ट किया, उनकी बदौलत है कि उन्होंने अग्नि जैसे ढेर सारी मिसाइल का परीक्षण किया, हमने परमाणु का पोखरण में सक्सेसफुल परीक्षण किया वो अब्दुल कलाम साहब की उससे। और कभी भी मैंने ज़िंदगी में है ना उनके चेहरे पे, मैं बता रहा हूँ कि मैंने उनके चेहरे पे कभी स्किन नहीं देखा, मतलब उनके चेहरे पे कोई भी गुस्सा या तनाव नहीं देखा ज़िंदगी में। क्या है कि वो कोई भी काम करते थे बहुत कूल, बहुत आराम से, बहुत कूल रह के, बहुत शांत रह करते थे। और हम क्या है कि भैया छोटी छोटी बात पे हम इतना हो जाते हैं, क्योंकि हम क्या है कि हम दिखावट की ज़िंदगी जीते हैं। हम है ना Attitude जो हमने बना रखा है वो Attitude हमारे लिए नहीं बना रखा, वो Attitude बना रखा है कि भैया ये प्रिया जी ये देख रहे हैं, ये जॉर्डन ये देख रहा है, ये प्रतीक ये देख रहा है, ये दूसरा ये देख रहा है, ये खालिद देख रहा है, ये दूसरा देख रहा है। हम ये सोचते हैं कि भैया हम ये देख रहे हैं इनके पास ये तो हमारे पास क्यों नहीं है, ये जूही के पास ये है, इसके पास ये है, तो विवेक के पास ये है। तो मैं यही बात कह रहा हूँ कि भैया अपना Attitude है ना एक पॉजिटिव बनाओ। अच्छी बात, आप खुश हो काम करते हैं, मैं आप सबके जवाब भी दूंगा। तो अपने Attitude को नॉर्मली बनाओ। अब खुद बताओ कि एक छोटी सी चीज़ हमने की कि मैंने सोचा भैया कि मैं एक काम करता हूँ, आज तो है ना मैं सोने की घड़ी पहनता हूँ। मैंने सोने की घड़ी पहन ली, नॉर्मली पहन के आ गया, मेरा दिल खुश हो गया, नॉर्मली फिर उससे क्या। <clears throat> अगर आपने Attitude बनाना, देखो मार्केट में ढेर सारी कहानी मिलेंगी बाज की और शेर की, ढेर सारे यूट्यूब पे उदाहरण मिलेंगे, Attitude वो बनाओ। Attitude मैं कह रहा हूँ बाज का अगर आपको नहीं पता तो मैं बता भी देता हूँ कि बाज की जो कहानी मिलेगी कि भैया जब बाकी पक्षी क्या होते हैं कि बाकी पक्षी बारिश आती है तो वो अपने घोंसले ढूंढते हैं, और जो बाज होता है वो बादलों से ऊपर उड़ जाता है, मतलब उसका जो नेचर ने उसको पंख दिए हैं। ऐसे ही शेर है कि शेर जब अपना शिकार करता है तो वो ये नहीं देखता कि भैया शिकार छोटा या बड़ा है, वो शिकार करता है। मगर मैं कह रहा हूँ अगर Attitude का एग्जाम्पल लेना है ना तो हम इंसानों से लो जिन्होंने दुनिया को चेंज कर दिया, चाहे वो शेर है या बाज है, हमने उनको भी अपना पालतू बना लिया। इंसान से मैं कह रहा हूँ कि इंसान के पास जो खूबी वो किसी के पास है ही नहीं। हम बाउंस बैक कर सकते हैं, हम बड़ा सोच सकते हैं, हम बड़ा कर सकते हैं। बस आपका Attitude ऐसा होना चाहिए, क्योंकि Attitude के बिना ज़िंदगी कुछ नहीं है। जो मुझे ढेर सारे हैं कि आप में से शायद सुनेंगे, आप में शायद बीच में छोड़ देंगे, आप में शायद ये सब करेंगे, मगर मैं आप सबको बता रहा हूँ कि ज़िंदगी में है ना आपका सही Attitude अहम रखता है, सही सब कुछ ये सारी चीज़ ठीक करता है। राजकिशोर जी, मेरी टी शर्ट का तो मुझे पता ही नहीं कितने की है भैया, ये तो बहुत दिन से ऐसी रखी थी, मैंने पहन ली, कुछ भी पहन लो। ये कहते हैं ना, एक हरियाणा में कहावत है, मैं हरियाणा से हूं तो आप समझा देता हूँ कि भैया बाराती को तो बाराती की माँ ही पैदा कर देती है। तो एक पुरानी कहावत है कि भैया अगर शरीर में जान है ना आपके, आप कुछ भी कर लो, देवी राम राम, आपके शरीर में जान है ना, आप कुछ भी कर लो भैया, वो अच्छा लगेगा। अगर शरीर में जान नहीं है, आपका शरीर हेल्दी नहीं है, तो आप कुछ भी पहन लो, वो सारी चीज़ फालतू है। हम्म, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सबको राम राम भाई, सबको राम राम। तो शरीर में अगर आपने जान बना ली, ताकत बना ली, अच्छा खाना खा के, अच्छी तरह रह के, अच्छा संयम करके, तो भैया ये मेरी सारी बातें भी आप सबके समझ में आएंगी। जो खुद ही बीमार है, अब कहते हैं ना बीमार हो जाए, हमारे सामने कितने फल फ्रूट सब्जियां रख दो, उसका महत्व ही नहीं रहेगा, वो सारी चीज़ें ख़राब हो जाएंगी। क्योंकि उसका महत्व इसलिए नहीं रहेगा कि हम खा ही नहीं सकते वो। तो सौ बातों का एक निचोड़ है, इसलिए नहीं भैया पूछनी अच्छी बात है कि पूछना चाहिए। देखो मैं बहुत देसी आदमी और मुझे प्राउड है कि मैं देसी हूँ। मैं हर जगह जाता हूँ मालिक की दया से भैया, बाहर जाने का मौका मिला, बीस पच्चीस कंट्री भी गया हूँ, सारी चीज़ गया हूँ, यहाँ पे भी नॉर्मल से लेके जो खास है उन सब से मिलता हूँ। मगर जो मज़ा एक आम इंसान से मिलने में है, देसी रहने में, मैं आप सबको बता रहा हूँ, वो मज़ा किसी में नहीं है। जो बड़े बड़े जब देखते हो ना, ये रात को नींद नहीं आती इनको आधों को, तो दिन में ऊपर नीचे ये सारी चीज़ें ऐसे वो करते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि <clears throat> नॉर्मली कर रहा हूँ लाइफ में, सिंपल समझा रहा हूँ बड़े I well कि ज़रूरी थोड़ी कि भैया हम अच्छी इंग्लिश बोलेंगे तो भैया हम वो हैं, ये बिल्कुल गलत है। जो हमारा Attitude है ना वो ऐसा होना चाहिए, कोई आदमी खुश रहता है, जिसके चेहरे पे स्माइल है, उसके सब अट्रैक्ट होते हैं, सब उसके पास आते हैं ढेर सारे, क्योंकि क्यों क्योंकि उसकी वो पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करती है। ढेर सारे होंगे नेगेटिव आदमी, ढेर सारे ऐसे सोचते रहेंगे, वैसे मुंह बना के घूमेंगे कि मान लो भैया कि इसकी इसका कुछ सामान उठा लिया या इसकी कॉन्स्टिपेशन हो रखा, कब्ज हो रखी है, वो उतर नहीं रही। ढेर सारे ऐसे हैं। तो इसलिए कह रहा हूँ कि आपका Attitude ये होना चाहिए कि हमेशा पॉजिटिव और बहुत अच्छा। तो मैं आप सबको वही चीज़ बता रहा हूँ। अब अगर Attitude देखना है तो भैया इंसानों में काउंटिंग करूँ तो आप स्वामी विवेकानंद का देखो, जिन्होंने, मैं कह रहा हूँ कि स्वामी विवेकानंद जी की जो सैंतीस अड़तीस साल की ज़िंदगी थी वो सार्थक थी एज कंपेयर सौ साल फालतू जीने के मुकाबले। उन्होंने सैंतीस अड़तीस साल की उम्र में वो काम कर दिया जो एक इंसान सौ दो सौ साल की उम्र में नहीं कर सकता। इसलिए मैं आप सबको बता रहा हूँ। तो जो मैं आप सबको बता रहा हूँ, निचोड़ बता रहा हूँ। मैंने दुनिया भर के देखे, दुनिया भर के साथ बैठता हूँ, दुनिया भर के आते हुए सुपरस्टार से लेके बड़े बड़े मंत्रियों से लेके बड़े बड़े उनसे लेके सोशल सर्विस से लेके सब कुछ। मैं देसी हूँ तो सभी आते हैं ना। अगर मैं अपनी मान लो कि भैया मैंने सोचा कि भैया मुझे वो पसंद आ गया कि शाहरुख खान पसंद आ गया, भैया मैं शाहरुख खान बनने सोचूं ना तो जो मैं वो हूँ वो रह पाया ना मैं वो बन पाया। जो इंसान मेरी इज्जत करेगा वो मैं हूँ उसके कारण इज्जत करेगा, ना कि उसे कारण करेगा। तो इसलिए कह रहा हूँ कि जो आप सब में क्वालिटी है, जो आप सब में योग्यता है, उसको पहचान लो, फिर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे कोई आए या ना आए। बस आपका जो अच्छा ही है ना वो आपकी यहाँ होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए। दूसरे चाहे कुछ बोले या ना बोले उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका Attitude ये होना चाहिए भाई जो भी काम आप कर रहे हो वो काम आप खुश होके करो कि भैया ये काम ये मैं सब कर रहा हूँ। प्रतीक आजकल तो भैया मैं रहता मुंबई में हूँ, मगर आजकल तो कभी इधर कभी उधर, अब तो लॉकडाउन है तो घर पे ही रह रहा हूँ। अब फिलहाल मुंबई से बाहर हूँ, मैं कहीं भी आया था तो वहाँ पे लॉकडाउन की वजह से रह गया, और मैं सारे रूल फॉलो करता हूँ, आप भी सब रूल फॉलो करो। तो, तो लाइफ में Attitude सीखना तो विवेकानंद जी से सीखो, जिन्होंने सैंतीस अड़तीस साल की उम्र में वो कर दिया जो सौ साल की उम्र में इंसान नहीं कर सकता। Attitude सीखना है तो भैया थॉमस अल्वा एडिसन से सीखो, जिसको सब दुनिया पागल बोलती थी, दुनिया ही कहती थी साला एक पागल आदमी है, कुछ कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं पाएगा। उसके बावजूद उस पागल आदमी ने इतनी बड़ी चीज़ें कर दी, मैं कह रहा हूँ कि इतिहास रच दिया। और Attitude सीखना ही है तो Attitude सीखो फिर उससे जिसने क्या नाम है अपना अब्राहम लिंकन से, जो आया राजनीति में, जिसने स्टार्ट किया अपनी इतनी लाइफ में, अठारह बार चुनाव हारा, उसके बाद उसने वो सारी चीज़ करके दिखाई। क्योंकि क्या है कि Attitude का मतलब होता है कि भैया हम कर सकते हैं, आप कर सकते हो, और आज से काम स्टार्ट कर दो। आज से है ना आप सबको खुश रह के काम स्टार्ट करना है। देखो गलतियां हम भी करते हैं, गलतियां हम भी करते हैं, लाइफ में गलतियां हो जाती हैं, तो कोशिश करो कि आगे गलतियों से सीख लो कि हम उन गलतियां ना करें। और ज़िंदगी में है ना अगर आपका Attitude खत्म हो गया, यानी Attitude का मतलब होता है दृष्टिकोण, आपकी सोच, अगर वो आपने ख़त्म कर लिया ना तो फिर भैया फ़ायदा कुछ है नहीं। एक गीता में कहावत है ना कि पहले इंसान मरता था तो आत्मा जिंदा रहती थी, आजकल आत्मा पहले ही मर जाती है और इंसान घूमता रहता है। तो अगर Attitude आपने मार लिया ना तो आत्मा मर जाती है।
हाँ अंकित, हम कबड्डी में बहुत स्ट्रोंग हैं। हमारे इंडिया में कबड्डी पता क्यों पॉपुलर इतना क्यों बड़े हैं? हमारी थोड़ी भैया भैया हम एक दूसरे की टांग खींचनी हमें। आगे बढ़ने देना, पारा टच नहीं करने देना। तो ये Attitude चेंज कर दो। हमें क्या करना है कि दूसरों को बढ़ाओ। हरियाणा भैया कभी नहीं छोड़ा है, हरियाणा में है, आते जाते रहते हैं। तो कहते हैं ना कि कुछ चीज़ त्याग करोगे तभी आप वंदनीय बनते हो, तभी सारी चीज़ें। तो जहाँ पे आप जा सकते हो आगे तक पहुँचो, जहाँ पे आप जा सकते हो जाओ वहाँ पे। मगर मैं कह रहा हूँ कि जो आपका Attitude है वो अब नॉर्मली बात कर रहे थे, वो पॉजिटिव होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। जो आप सबके अच्छे आएंगे उनके मैं <laughs> जवाब भी देता रहूँगा। और मैं आप एक सबको एक छोटी सी बात और बता रहा हूँ भैया, दुश्मनी भी करो ना तो ताकतवर से करना, कमज़ोर से मत करना। कमज़ोर आदमी की तो दुश्मनी भी खतरनाक होती है। क्यों? ताकतवर इंसान है ना, आपको सावधान करेगा, आपके सामने से करेगा भैया, वो बात करेगा जेन्युइन ढंग वाली। और कमज़ोर इंसान आपके ऊपर तब वार करेगा जब आपको उम्मीद भी नहीं होगी उस चीज़ की। और कमज़ोर का मतलब ये नहीं कि भैया शरीर से कमज़ोर है, शरीर से कमज़ोर तो ढेर सारे हो ही रहे हैं आजकल के, रहते हैं कि सारी इसमें उसमें खाना ढंग से नहीं खाते, सारी उसमें नहीं खाते, <clears throat> तो माइंड से कमज़ोर हो जाते हैं। तो ज़िंदगी में रखो। और हाँ संदीप, आप सब ने अच्छा लिखा भैया, राम राम सबको। तो मैं यही बात कह रहा हूँ कि जो आपका Attitude है, जो आपकी चीज़ें हैं ना, वो इतनी पॉजिटिव होनी चाहिए। वो भैया जो कुछ हो रहा है तो होने दो। हम्म। और मैं आपको पहले ही मैंने बताया था, मैं आज भी बता रहा हूँ आपको कि अगर भैया, अगर पानी है मंजिलें, अगर पानी है मंजिलें तो अपना रहनुमा खुद बन। अगर पानी है मंजिलें तो अपना रहनुमा खुद बन। वो अक्सर भटक जाते जिन्हें सहारा मिल जाता है। तो मैं आप सबको बता रहा हूँ कि अगर आपको गोल पे पहुँचना, टारगेट पे पहुँचना, तो भैया अपने दम पे दिवाली मनाओ। एक भगत सिंह साहब ने बोली थी कि भैया ज़िंदगी तो अपने कंधे पे ही जाती है, दूसरों के कंधे पे जनाजा उठता है। तो किसी से सहारा लेने की ज़रूरत नहीं, किसी से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> वो देख रहे हैं ना, जब हम खुद बताओ, जब हम एक बस में ट्रैवल करते हैं, हम ड्राइवर को जानते हैं फिर भी हम सो जाते हैं। हम ट्रेन में ट्रैवल करते हैं, हम ट्रेन का जो इंजन चलाता है उसको जानते हैं, फिर भी हम सो जाते हैं। हम फ्लाइट में ट्रैवल करते हैं, क्या हम पायलट साहब को जानते हैं? नहीं जानते, फिर भी हम सो जाते हैं। अरे भाई ज़िंदगी है, जब मालिक ने भेजा है, ये तो एक आम आदमी है, उसके साथ आपने दोस्ती कर ली, उस पर भरोसा कर लो, ज़िंदगी आगे जाएगी, बस मेहनत करो। इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि ज़िंदगी में अगर कुछ करना है, आगे बढ़ना है, नॉर्मली करना है, तो भैया अपने भरोसे पे करो, अपनी हिम्मत पे करो, अपने सहारे पे करो। दूसरे आते हैं, दूसरे सिर्फ तसल्ली देंगे, एडवाइस देंगे, सलाह देंगे, करना तो खुद ही पड़ेगा। कहते हैं ना कि एक वो हरियाणा में कहावत है कि भैया खुद मरते हैं ना तब स्वर्ग दिखता है। अब दूसरा क्या बोला कि वहाँ पे ये था, दूसरी चीज़ ठीक थी, अच्छा था, दूसरा था, भैया वो दूसरी बात है। तो मैं जो आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ ना, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आपके काम आएगी। और भैया ये आपकी ज़िंदगी है, आपकी ज़िंदगी है ना, आपको ये खुद ही वो करना पड़ेगा, खुद बनानी पड़ेगी आपकी ज़िंदगी। ये कोई चिट्ठी नहीं किसी से आप लिखवा लाओगे, याद रख लो, आपकी ज़िंदगी आप खुद बनाओ। कोई चिट्ठी नहीं है कि किसी से लिखवा लिया भैया काम चल गया हो गया। तो अपनी लाइफ में एक पॉजिटिव Attitude बनाओ, अच्छी चीज़ों को महत्व दो। जो फालतू की चीज़ है, बुरी चीज़ें, मैंने उस दिन भी बताया था आप सबको, पहले ही बताया था कि ज़िंदगी में कभी फालतू की दोस्ती मत करो। क्योंकि पता क्या होता है कि जब दोस्ती करते हैं ना हम, तो दोस्ती में क्या होता है कि वो टाइम देना पड़ता है, बात करनी पड़ती है और हम अपने लक्ष्य से, अपने फोकस से भटक जाते हैं। तो इसलिए फालतू दोस्ती मत करो, दोस्ती उससे करो जो सीरियस इंसान है, जो हेल्दी इंसान है, जो बीमार है या देर से उठता है या फालतू ऐसे घूमता रहता है, पेट निकाले हुए, अनफिट हुए, उसे दोस्ती मत करो। वो खुद ही अपना दोस्त नहीं बन पाए, वो आप सबका दोस्त क्या बनेगा? कुछ भी नहीं बन सकता, वो झूठ बोलेगा। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि हमेशा ज़िंदगी में आपका Attitude पॉजिटिव होना चाहिए और आपका Attitude ऐसा होना चाहिए कि <clears throat> जो बहुत सही हो। हम्म, और दूसरा बात यह है, Attitude कैसा ही कुछ बनाओ मगर हम्बल ज़रूर रहो। चाहे भले ही आपका Attitude ये हो कि भैया मैं ये पा लूँगा, मैं ये कर लूँगा, परफेक्ट तो कोई होता नहीं, <clears throat> मगर अगर गुरूर में मंजिल पाला दूर की बात है भैया, कदम नहीं रख पाओगे। तो इसलिए हम्बल रहो, हम्बल रहो। और जो ज़्यादा जहाँ कहीं पे जाते हो ना, कहीं पे कुछ हो रहा हो तो सुनो, क्योंकि मालिक ने हमें एक मुंह दिया है, दो कान दिए हैं। तो कोशिश करो पहले वो बातें सुनो कि वहाँ पे चल क्या रही है, हो क्या रहा है। सब इंसान समझदार हैं, सारी चीज़ वो हैं। तो इसीलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि भैया ये सब करो। और एक ज़िंदगी में एक बड़ी बात बता रहा हूँ, आप सब याद रख लेना, उस इंसान के सामने कभी भी झूठ मत बोलना जिसे आपके झूठ पे विश्वास हो, ठीक है ना। उस इंसान से कभी भी झूठ मत बोलना जिसको आपका, आप, जो आपके झूठ पे विश्वास करता हो। और ये सच्चाई, झूठ, ये छोटी छोटी चीज़ें हम कितने दिन करेंगे यार, ये बताओ ना। ज़िंदगी जीवो, गलती होती है भैया, ठीक है, गलती हो माफ़ी मांग लो। किसी का पैसा तो भैया हाथ जोड़ो कि भैया बाद में दे देंगे, और कुछ हो गया तो और कुछ बात भैया ये सारी चीज़ कर लो। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि सबसे पहले एक ज़िंदगी का उसूल है कि आपका Attitude ये सही है, अपने ऊपर आपने भरोसा किया है, अपने ऊपर आपने सारी चीज़ की है। और जो दुनिया वालों की मत सोचो भैया। वो एक आपने वो कहानी सुनी है ना, पहले एक आदमी एक घोड़े, एक उसको लेके आ रहे थे, एक घोड़े का मतलब थोड़ा बच्चे से थोड़ा बड़ा था, तो ऐसे लेके चल रहा था, वो इंसान था, उसकी वाइफ थी।
तो वो क्या गए, पैदल चल रहे थे, वो बोला यार कितना बेवकूफ़ है, देखो ये घोड़ा चल रहा है और ये पैदल चल रहे हैं। उसके ऊपर दोनों बैठ गए, थोड़ी दूर गए तो आगे वाले बोले देखो यार कितने बेवकूफ़ आदमी यार, पागल आदमी, इस घोड़े को तो मार देंगे यार, इस घोड़े को तो ये सब कर देंगे। तो दोनों बैठे, उसने एक उतार दिया, फिर बोला यार कितना बेवकूफ़ आदमी है, देखो ये आदमी खुद बैठा हुआ है, अपनी औरत को उतार रखा है, कितना वो आदमी है। फिर उसने उस औरत को बैठा दिया, बोले भैया कितना देखो यार कितना जोरुआ गुलाम है, औरत को बैठा रखा, खुद नीचे नीचे चल रहा है। तो मैं ये सारी चीज़ें आपको इसलिए बता रहा हूँ कि भैया ज़िंदगी में अपना Attitude बदलो। और दूसरी बात ये है कि भैया कोशिश करो मेड इन इंडिया सारी चीज़ें करो, कि जो अपना भारत देश है ना बहुत बड़ा है, सारी चीज़ें इसकी करो, इसकी चीज़ें खरीदो, कोशिश करो कि आप नई नई इनोवेटिव, नए नए आविष्कार करो, नई नई चीज़ें लेके आओ। हमें चाइना या और किसी की ज़रूरत नहीं है। पूरा वर्ल्ड भी अगर हमारे ऊपर प्रतिबंध लगाएगा तब भी इंडिया इतना सक्षम है कि वो चीज़ें कर सकता है, क्योंकि आप सब बहुत क्रिएटिव हो, आप सब में बहुत पावर है, आप सब में बहुत ताकत है। तो कोशिश करो कि जो अपनी जो मुहिम है मेड इन इंडिया वाली, इस चीज़ को, इस सारी चीज़ों को ये सब प्रमोट करो, अपने घर में सारा सामान वो खरीदो कि भैया जो अपना अपने आदमियों ने बनाया, ज़रूरतमंद के पास वो पैसा जाएगा। जो बनाने वाले कारीगर होते हैं ना, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाते हैं ना, उनके पास खुद का घर नहीं होता, क्योंकि वो बेचारे मजदूर झोपड़े में सोते हैं। अगर आप ये सब ये मेड इन इंडिया जो अपने अपनी बनाए सामान खरीदने लग जाओगे ना, तो क्या है कि उनको भी दो वक्त की रोटी इज्जत से मिलेंगी और अच्छे तरीके से मिलेंगी, क्योंकि चाहे कितना टफ टाइम आ जाए। हाँ अभी टफ टाइम है तो एक काम करो कि थोड़ा खाने का, थोड़ा इस चीज़ को थोड़ा सा कम कर लो यार, क्या फ़र्क पड़ता है, मर थोड़ी जाएंगे। थोड़ा सा बचत कर लो, खाना है, पानी है, बिजली है, बाकी और सुविधाएं हैं, थोड़ी सी कम कर दो तो ढेर सारे को मिल जाएंगी। कहते हैं ना कि तीन रोटी अगर मान लो हम खाते हैं भैया, तीन में हमारा पेट फुल हो जाता है। अगर हम दो खाएंगे तो हम कमज़ोर नहीं होंगे, दो खाएंगे तो हम ज़्यादा ताकतवर होंगे कि तक शायद क्या पता एक रोटी वो उस ज़रूरतमंद इंसान के हिस्से में चले जाए जो देश के लिए वाकई कुछ अच्छा काम कर रहा है। तो ये एक पुण्य भी होता है। कहते हैं ना कि जब हवन चल रहा हो ना, तो इसमें जो भी आहुति देगा वो उसको पुण्य मिलता है। और सफलता पाने का तो भैया एक ही नियम है, मैं टॉपिक भी लेके आऊँगा, सक्सेस का भी लेके आऊँगा आगे, कि भैया खुद पे विश्वास करो। अब खुद पे विश्वास आप में कितने करते हैं तो ये देख लो। और लोग तो भैया आपकी बातों पे तब तक यकीन नहीं करेंगे जब तक आप उनको हिला नहीं दोगे अपने उससे। और मैं कह रहा हूं कि अपने है ना दो चीज़ें रखो, जब आप में किसी में है ना कोई अच्छा ही देखो ना, तो अपने दिल का कैमरा ऑन कर लो, अपने दिल का कैमरा ऑन कर लो जब किसी में अच्छाई देखो। और जब ये देखा ना किसी में बुराई देखी, तो भैया जो दिल में है ना उसको शीशा बना लो, आईना बना लो कि भैया मेरे में कितनी है, मैं इसमें देख रहा हूँ। तो ये Attitude अगर आप करोगे तो सारा काम चल गया। और कोई क्या कहता है, कोई कुछ कह रहा है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ना।
और दूसरी बात, नेचुरल खाना खाओ। मैंने खाने के ऊपर ही बना था, अभी ढेर सारे मैसेज आ रहे हैं, मैंने खाने के ऊपर ही बना था, तो मैं खाने के ऊपर ही बताऊंगा कि भैया नेचुरल खाना खाना कितना अच्छा है। शुद्ध शाकाहारी खाना, घर के जो सप्लीमेंट नेचुरल हैं, जैसे भैया हल्दी है, लहसुन है, अदरक है, दूध है, गुड़ है, गुड़ यानी जैगरी, किसी को नहीं पता, वो शक्कर है, नेचुरल, नेचुरल शुगर, ये नहीं है शुगर फ्री और ये सब तो फालतू होता है। जो शुगर फ्री करके बेचते हैं भैया, बताना, देखो एक आधी कंपनी मेरे अगेंस्ट हो जाएंगी, मगर आप बता रहा हूँ शुगर फ्री और सबसे फ्रॉड होता है, कुछ नहीं है, ये सब फालतू चीज़ है। शुगर फ्री ये बना दिया, वो सब नुकसानदायक चीज़ है, फालतू चीज़ नहीं है। तो इसलिए भैया गुड़ खाओ, शक्कर खाओ, मीठा खाने का दिल कर रहा है, और नेचुरल चीज़ें खाओ सारी। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और दूसरा ये है कि अगर आपका दिल साफ नहीं है ना, आपका Attitude ठीक नहीं है ना, तो आप मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा कहीं पे भी जाओ, कोई फ़ायदा ही नहीं आपको। और धर्म की ना बात और धर्म के नाम पे वो लड़ते हैं जिनको धर्म की एबीसीडी नहीं आती, रिलीजन की एबीसीडी नहीं आती, वहीं पे लड़ते हैं, ये हिंदू, ये मुसलमान, ये सिख, ये ईसाई। जिसको एक्चुअली समझ आ गई ना कि गीता में क्या लिखा है, बाइबल में क्या लिखा है, कुरान में क्या लिखा है, तो सबको सपोर्ट करेगा, वो किसी से झगड़ेगा नहीं। ये बात याद रख लो। तो आप एक काम करो कि एक तो अपना Attitude पॉजिटिव कर लो, दूसरा जो अपने भारत में जो चीज़ें बनती हैं वही खरीदो, उन्हीं पे को, को चीज़ें बनाओ, यहीं पे पैदा करो, ये चीज़ें लो, बाहर की ख़त्म करो। फास्ट फूड जितने बच्चे हैं आपके घर में मत खिलाओ उनको, अब तो खैर बंद हो गया लॉकडाउन में, लॉकडाउन है तो भैया घर पे रहो, ताकि हम ये जंग थोड़ा जल्दी जल्दी से जीत जाएं। नहीं तो फिर क्या है कि लॉकडाउन लंबा होगा, फिर लंबा होगा, तो इससे आर्थिक स्थिति हमारे देश की ख़राब होगी और हमारे पास उतनी सुविधा नहीं है जितनी सुविधा इटली अमेरिका के पास है। तो मैं आप सबको बता रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि हाँ, जो इतनी उसमें रिक्शा वाले और जो वर्कर काम कर रहे हैं ना, उनको खाना तो दे रहे हैं, कुछ हो तो एक आधा पैसा दे सकते हो जो ज़रूरतमंद आदमी। और बार्गेनिंग करने ना, जो छोटा सब्जी वाला है या नॉर्मली है, जो छोटे, जो मतलब जो ये छोटे छोटे बेचारे कारोबारी हैं, जो थोड़ी थोड़ी सब्जी या फल फ्रूट बेचते हैं, उनसे क्यों बार्गेनिंग करते हो? ज़्यादा हम किसी शोरूम में जाते हैं, शोरूम में लिखा होता है एक रुपया कम करता है, इनसे हम दस दस रुपये में, ये हमारे पैसे से है ना, कोई बिलियनर नहीं बनने वाले, हमारे पैसे से कोई बिल गेट्स नहीं बनने वाले। क्या है कि बेचारे एक रुपया ज़्यादा कमा लेंगे तो उनको थोड़ा फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है ना, नेचुरल खाओ। और दूसरी बात क्या है कि अपने जो पेट है ना, इसलिए थोड़ा सा मैं ये भी हो रहा हूँ बता देता हूँ, जो पेट हैं, जो अब कुत्ते हैं, ये नॉर्मली हैं घर पे पालते हैं, उनका ध्यान रख लेते हैं, मगर जो गली में हैं पक्षी हैं, उनको भी यार थोड़ा खाना रख दो बाहर घर के, वो खा लेंगे, उनका भी गर्मी है काफ़ी, पानी रख दो कि उनका ख्याल भी हमें रखना है। और एक मैं ढेर सारे बच्चों के लिए एक अच्छी चीज़ लेके आया हूँ, एक स्पोर्टोज करके एक ऐप है जो एंड्रॉयड फ़ोन है, वो स्पोर्टोज ऐप स्टोर में डालोगे और डाउनलोड कर लो, वो आपको बताएगा कि भैया आपको ये इसमें टैलेंट है तो आप ये कर सकते हो। आपको मान लो क्रिकेट खेल रहे हो और आप फुटबॉल में आपका टैलेंट है तो आपको एक आपका वो गाइड करके आपको बता देगा, वो अच्छा ऐप है, उसको भी आप ये सब कर सकते हो। और दूसरी बात ये है कि जो मैंने पहले ही बोला है, आज फिर बोल रहा हूँ, हम्म, कि भैया शिद्दत से देखे गए सपने हमेशा पूरे होते हैं। बस आप सपने देखने की हिम्मत रखो और जैसा हम सोचते वैसे ही बनते, तो बड़ा सोचो और बड़ा सोचो और बड़े सपने देखो। ये सारी ज़िंदगी का एक तजुर्बा आपको ये दे रहा हूँ। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने एक टास्क दिया था डंड मारने का। वो टास्क है ना यार, ढेर सारों ने किया, एक इक्षु है और बाकी सब ने किया। तो मैं सोच रहा था किसका डालूँ किसका ना डालूँ, किसका डालूँ किसका ना डालूँ। अभी इक्कीस दिन के बाद हम कोशिश करेंगे कि आप सबके साथ वर्कआउट वाले वो भी करेंगे, वर्कआउट का लाइव भी करें, शायद टाइम चेंज कर लेंगे, कुछ वर्कआउट भी एक आध दिन करें हम। तो इसीलिए ये बात है भैया कि कल आपको क्या टास्क करना है, एक टास्क लिखो आपके, कल आप क्या क्या फिजिकल एक्टिविटी करना चाहोगे। मैं सबका पढ़ रहा हूँ कि क्या आप बेस्ट कर सकते हो, तो आपको बेस्ट करना, कल का मैं टास्क वो दूंगा आप सबको, ठीक है। तो जैसे कल हमने डिप्स मारा था, तो आज आपको पता क्या करना है, कल हमें एक काम करना है कि हैंड अपना वो करके सीधा करके या हैंड में कोई दो चार पाँच के जी वेट लेके हमें स्क्वाट मारना है, जिसको हम बैठक बोलते हैं। स्क्वाट मारना है कम से कम पाँच प्रॉपरली और कम से कम फिर सात। हम्म, बिल्कुल सपने सच होते हैं, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ठीक है। तो लोकस्मिथ, अच्छा लोकस्मिथ, ये, ये तो अब इसका मुझे पता नहीं, हो सकता है कि ठीक है वो उनको भी अपनी रोज रोटी चलानी है। तो आपसे वो क्या करना है कि कल है ना मुझे वीडियो भेजो और एक टैग करो, HaraoCoronaChampionBanona. स्क्वाट मारना है कुछ हाथ में वेट लेके, वेट यानी जो नेचुरल वेट घर का, ये बाहर जिम करने नहीं जाना, आपको घर पे ही रहना है, हाथ धोने हैं, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है, किसी के पास नहीं घुसना, किसी के पास नहीं जाना है। और भैया देसी खाओ, शरीर उतना अच्छा होगा, जैसा खाओगे मन वैसा, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन, जैसा पियोगे पानी वैसे निकलेगी वाणी, जैसी संगत वैसी रंगत। हाँ, उठक बैठक टाइप करना भैया, शीर्षासन भी एक दिन बताया था आप। चलो दो मैं आप टास्क देता हूँ, एक तो उठक बैठक करना है, दूसरा शीर्षासन बनाना। जिसका बेहतर होगा मैं उसका वीडियो भी डालूंगा, उसका नाम भी लूंगा, सारी चीज़ें करूंगा। बैठक मारनी है थोड़ा सा कुछ करके और शीर्षासन बनाना, जिसका जो बेहतर होगा फिर मैं वो करूँगा, ठीक है। और घी तो भैया बहुत अच्छा रहता है, घी को मना कर रहे हैं तो ठीक है। फिर आपको कल फिर मिलेंगे हम इस उसमें, कल का टॉपिक भी और जानदार होगा, शानदार होगा, अच्छा होगा। और मैं आपको फिर एक छोटी सी बात कह के जा रहा हूँ, आवाज़ ऊंची होगी ना तो कुछ लोग सुनेंगे, आवाज़ अगर आपकी ऊंची होगी तो कुछ लोग सुनेंगे। अगर भैया आपका जो बात, जो आपके विचार हैं, जो आपका काम है, अगर उसमें जान होगी ना, वो सही होगा, आपकी सोच सही होगी, तो मैं कहता हूँ कि लाखों लोग सुनेंगे, करोड़ों लोग आपको फॉलो करेंगे और मानेंगे आपको। इसलिए सारी चीज़ें कह रहा हूँ कि अपने में अंदर इतना एक पॉजिटिव Attitude लेके आओ कि सामने वाला आपको सुने भी, माने भी, सोचे भी। ओके, नमस्ते, God bless you all, love you all, ख्याल रखो अपना।